Good morning student. I am Asha Sharma, your storyteller, and today I bring a new more interesting story for you. The story name is The Wind and the Sun. Wind होती है हवा और सन सूरज, सूरज, सूर्य। ओके, तो ये जो स्टोरी है वो हवा और सूरज के बीच की स्टोरी है। क्या होता है इस स्टोरी के अंदर, चलो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं, चलते हैं स्टोरी की तरफ। On a cold day, the wind and the sun had an argument. On a cold day, सर्दी का दिन था, सर्दी का दिन था। The wind and the sun had an argument. Wind हवा में और सूरज के अंदर आर्ग्यूमेंट हो गया। आर्ग्यूमेंट होता है बहस, वाद विवाद हो गया, उन दोनों के अंदर बहस हो रही थी। The wind shouted angrily at the sun and said. Wind shouted, चिल्लाई, एंग्रीली गुस्से से, किस पे? सन पे। एंड सेड, और बोलती है, क्या बोलती है? I am stronger than you, बोलती है मैं तुमसे ज़्यादा ताकतवर हूँ, मुझ में ज़्यादा शक्ति है, मैं आपसे ज़्यादा ताकतवर हूँ। The sun mildly said, sun जो था वो हल्के से मंद मंद मुस्कुराते हुए बोलता है, नो you are not, नहीं तुम स्ट्रांग नहीं हो। मीन्स क्या हुआ? नहीं तुम स्ट्रांग नहीं हो, मैं तुमसे ज़्यादा स्ट्रांग हूँ। While they were arguing, a traveller was passing through a field. While जब, दे वर आर्ग्यूइंग जब वो बहस कर रहे थे, ए ट्रेवलर, ट्रेवलर होता है राहगीर, रास्ते से कोई जा रहा था, तो जब वो दोनों आपस में बहस कर रहे थे तो कोई रास्ते से पासिंग थ्रू अ फील्ड, खेतों के बीच से गुजरते हुए कोई एक राहगीर जा रहा था। He had covered himself with a blanket. सर्दी का समय था और उसने क्या कर रखा था, अपने आप को कवर कर रखा था। किससे? एक ब्लैंकेट, मतलब उसे सर्दी लग रही थी तो उसने ब्लैंकेट जो होती है, कंबल जो होती है वो ओढ़ रखी थी। The wind said, whoever success succeeded in removing the blanket from the traveller. Wind बोलती है, हवा बोलती है, हू एवर सक्सेस, वो सक्सेस हो जाएगा in removing the blanket from the traveller. ये जो ट्रेवलर जा रहा है उसकी जो कोई ब्लैंकेट उतरवा देगा, हटा देगा, रिमूविंग हटा देगा, तो वो क्या हो जाएगा? सक्सेस हो जाएगा। मतलब वो क्या है? स्ट्रॉन्ग, उसको स्ट्रॉन्ग माना जाएगा। Will be consider considered more stronger, उसे ज़्यादा ताकतवर माना जाएगा। मतलब जो भी इस राहगीर की, इस ट्रेवलर की ब्लैंकेट उतार देगा वो क्या हो जाएगा? स्ट्रॉन्गर माना जाएगा उसे। Do you agree, क्या तुम इसके लिए एग्री हो? The sun replied. तो विंड की बात का आंसर देता है कौन? Sun. I agree, it's your chance. बोलता है हाँ मैं भी इसके लिए एग्री हूँ, जो इसकी कंबल उतरवा देगा वो क्या है? स्ट्रॉन्गर माना जाएगा। और क्या बोलता है? I agree, it's your chance. पहले आपका चांस है, मतलब आपकी बारी है, आप कोशिश करो और उतरवा दो इसकी ब्लैंकेट को। Go and try to remove the blanket, जाओ और इसकी ब्लैंकेट उतरवा दो। The wind decided to show her power and blew harder. The wind decided show her power, wind ने अपना पावर दिखाना स्टार्ट किया और क्या किया? ब्लू हार्डर, ब्लू बहना, हार्डर तेजी से, बहुत तेजी से हवा बहने लग गई, हवा चलने लगी। जब बहुत तेज हवा चलने लगी तो क्या हुआ, जो ट्रेवलर था उसने क्या किया, the traveller his blanket around him tightly. Traveller ने ब्लैंकेट को रैप्ड कर लिया, मतलब अपने चारों तरफ उसको लपेट लिया, रैप्ड करना लपेट लिया, हिम टाइटली कस के, अपने चारों तरफ कस के ब्लैंकेट को बांध लिया उसने, रैप्ड कर लिया, लपेट लिया। The hard the harder the wind blew, और हवा ने क्या किया, और तेज चलना स्टार्ट कर दिया, और तेज हवा बहने लगी। The tighter the traveller held his blanket, और जैसे ही तेज हवा चलती, ट्रेवलर क्या करता, अपनी ब्लैंकेट को और टाइट कर लेता, और ज़्यादा रैप्ड कर लेता, लपेट लेता। The wind failed, और लास्ट में क्या होता है, विंड जो है वो उसकी ब्लैंकेट उतरवाने में क्या हो जाती है, फेल हो जाती है, मतलब वो उसकी ब्लैंकेट नहीं उतरवा पाती है। Now it was the sun turn, अब किसका टर्न था, अब सन का टर्न आ गया था। He smile gently at the traveller, वो क्या हुआ, उसने स्माइल किया जेंटली, धीरे धीरे से मुस्कुराया वो मंद मंद एट द ट्रेवलर, किस पे? ट्रेवलर को देख के, राहगीर के ऊपर थोड़ा सा वो हंसा। The traveller loosened his grip on the blanket, मतलब सूरज ने अपनी, अपने आप को की फुल गर्मी उसको दे दी और फिर ट्रेवलर ने क्या किया, loosened his grip on the blanket, जो उसने कस के पकड़ रखा था ब्लैंकेट को उसको थोड़ा सा उसने लूज कर दिया, मतलब थोड़ा ढीला कर दिया उसने ब्लैंकेट को। द सन स्माइल्ड वार्मली, और सन ने और स्माइल किया और बहुत तेज गर्म हो गया वो। The traveller felt the warmth and soon took the blanket off. क्या हुआ, ट्रैवलर को बहुत तेज़ गर्मी लगने लगी, वो महसूस करने लग गया वार्म, अपने आप को गर्म महसूस करने लग गया। एंड सून, और जल्दी ही, टुक द ब्लैंकेट ऑफ, उसने अपनी ब्लैंकेट को नीचे उतार दिया। देखो यहाँ पे इसमें पिक्चर के अंदर भी दिखाई दे रखा है कि देखो वो एक राहगीर जो है वो ब्लैंकेट को उतार देता है। The sun was declared stronger, और दोनों के अंदर जो बहस हो रही थी कि मैं स्ट्रॉन्गर हूँ, मैं स्ट्रॉन्गर हूँ, तो उस चीज़ का यहाँ पे रिजल्ट निकल गया, रिजल्ट आ गया है। तो आप बताओ इसमें स्ट्रॉन्ग कौन है? इसमें स्ट्रॉन्ग जो है वो है सन। सन इज स्ट्रॉन्गर, ये डिक्लेयर हो चुका था, ये साबित हो गया था कि, अ, सन जो है वो स्ट्रॉन्ग है। किससे? विंड से, क्योंकि विंड उसकी ब्लैंकेट नहीं उतरवा पाई थी और सन ने वो काम करवा कर दिया। Moral of the story, a gentle smile can achieve the brutal force can't. A gentle smile, Komal Muskan, gentle smile धीरे धीरे जो मंद मंद मुस्कान है, कोमल मुस्कान से आप वो चीज़ अचीव कर जाते हो, वो चीज़ अचीव करना, किसी चीज़ को पा लेना, वो चीज़ आप पा जाते हो। वोट ब्रूटल फोर्स कांट, जो एक क्रूर शक्ति जो होती है, क्रूर शक्ति से आप वो चीज़ नहीं पा सकते जो एक कोमल मुस्कान से आप वो चीज़ पा सकते हो। मतलब शालीन रहना ही क्या है, अपने लिए अच्छा है। और यदि आप गुस्से में रहोगे, ब्रूटल रहोगे, तो आप किसी भी चीज़ को अचीव नहीं कर पाओगे। शालीन व्यवहार से आप अपने सक्सेस को पा सकते हो, अचीव कर सकते हो सक्सेस को। ओके, तो बच्चों यहाँ पे अपनी स्टोरी कंप्लीट होती है और मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। उसमें हम लोग क्या करेंगे, इसके क्वेश्चन आंसर जो है वो सॉल्व करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। ओके।